हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और आज आपके लिए RCOM पे एक वीडियो लेके आया हूं और इसमें आज हम लोग इसका टेक्निकल एनालिसिस देखेंगे और पता करने की कोशिश करेंगे कि ये कहां तक हमारा प्राइस जा सकता है। अभी इसमें तीन दिन से अपर सर्किट लग, लगते जा रहा है और मैंने एक प्रीवियस वीडियो में जो मैंने एटीन्थ मार्च को बन, बनाया था वो वीडियो, और उसमें मैंने बताया था कि इसमें अगर पॉजिटिव मूवमेंट आया तो वो बहुत ही ज़्यादा ज़ोरदार मूवमेंट होगा इसमें और पॉजिटिव मूवमेंट होगा ये, और इसका प्राइस एकदम ऊपर की तरफ जाएगा। और देखिए उसी दिन से एटीन्थ के बाद आप देख सकते हैं कि उसके बाद तीन दिन मार्केट खुला, नाइनटीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन को तो होली था इसलिए उस दिन मार्केट क्लोज था। और उसके बाद क्या हुआ, ट्वेंटी टू को आज भी मार्केट अगर खुला तो ये भी हमारा उठ के खुला और टेन परसेंट के सर्किट के साथ खुला। तो उसी दिन से जिस दिन फोर रुपीज़ पे था ये RCOM, और फोर रुपीज़ से फोर पॉइंट फोर्टी पे गया और उस दिन टेन परसेंट का इसका सर्किट लगा इसमें, और उसमें सिर्फ बायर्स थे और उसमें सेलर्स एक भी नहीं है, तो बायर्स हैं तो वो अल्टीमेटली इसका प्राइस ऊपर ही जाएगा। और मैं आपको दिखा दूंगा वो कि कितना परसेंट इसका डिलीवरी और कितना परसेंट इसमें ट्रेड हो रहा है। तो आ, हम लोग ये सारा कुछ देखेंगे। उससे पहले मैं आपको इसका एक जर्नी बता देता हूँ कि RCOM कहाँ से स्टार्ट हुआ और कहाँ तक गया। RCOM और एरिक्सन का जो ये जर्नी था वो कब से स्टार्ट हुआ है, तो देखिए ये टू थाउजेंड थर्टीन में एक एम एस ए होता है, मल्टी ईयर मैनेज्ड सर्विस, वो आ, साइन हुआ इन दोनों के बीच में, RCOM और एरिक्सन के बीच में वो आ, वो जो एग्रीमेंट था वो साइन हुआ। तो उसमें क्या था, एरिक्सन को आ, ये वायर लाइन जो होता है RCOM का वायर लाइन जो था, क्योंकि ये कम्युनिकेशन की कंपनी है तो इसमें वायर लाइन तो ज़रूरी है और इसी के चलते आ, उसका कम्युनिकेशन पूरा हो पाता है। और देखिए इसमें जो मल्टी ईयर मैनेज्ड सर्विस है जिसको हम लोग एम एस ए बोलते हैं, वो आ, साइन किया एरिक्सन ने RCOM के साथ। तो RCOM ने उसको पूरा पूरी अथॉरिटी दी कि वायर लाइन का मैनेजमेंट वो एरिक्सन करेगा। और इसमें क्या था कि वन लाख किलोमीटर तक का वायर लाइन इसको लगाना था और उसको मैनेज करना था, और वो सारे फाइबर्स केबल थे और नॉर्थ इंडिया से लेके और वेस्ट इंडिया में दिल्ली और मुंबई सब लोग सा, सारा उसमें शहर ये कवर था उस वायर लाइन में। और उसमें क्या था, देखिए ये टू थाउजेंड थर्टीन का बात है और टू थाउजेंड सेवनटीन में क्या हुआ, RCOM ने जो ड्यूज़ था वो पे नहीं किया टू थाउजेंड सेवनटीन में। तो उसमें क्या किया कि एरिक्सन ने अपना जो एम एस ए था, मल्टी ईयर मैनेज्ड सर्विस का जो एग्रीमेंट था, उसको टर्मिनेट कर दिया उसने टू थाउजेंड सेवनटीन में। और उसके बाद टू थाउजेंड एटीन मई में आप देख सकते हैं कि वो एन सी एल टी कोर्ट में गया और इनिशिएट किया वहाँ पे इंसॉल्वेंसी का केस उस पर इनिशिएट हो गया और ये एन सी एल टी ने इनिशिएट कर दिया इंसॉल्वेंसी का केस। अगस्त दो हज़ार अठारह में अगर आप देखें तो ये को आ, ये आ, जो हमारा इंसॉल्वेंसी का केस था वो सुप्रीम कोर्ट में चला गया। अक्टूबर दो हज़ार अठारह में RCom रीपे करने में फेल हो गया और उसको आ, सुप्रीम कोर्ट ने बोला, एक डेडलाइन दिया टू थाउजेंड नाइनटीन का और मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन का, जो हमारा नाइनटीन्थ मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन था, उसको एक डेडलाइन दिया गया फरवरी टू थाउजेंड नाइनटीन में। और एटीन्थ मार्च को उसने क्या किया कि four four hundred sixty two crore rupees उसने पे कर दिया RCom ने एरिक्सन को। तो देखिए ये पूरा जर्नी है हम लोग का RCom का, कहाँ से कहाँ ये केस कैसे कैसे हुआ और वहीं से प्राइस इसका नीचे आना स्टार्ट हुआ। तो देखिए इसका केस हमारा स्टार्ट हुआ है, आ, आ, आप देख सकते हैं इसमें टू थाउजेंड सेवनटीन में जब से उसका ड्यूज़ पे नहीं हो पाया वहाँ से इसका आ, ये नेगेटिव जर्नी स्टार्ट हुआ है। तो आ, अगर हम लोग टेन ईयर का इसका हम लोग चार्ट देखते हैं तो देखिए ये कैसे कैसे यहाँ यहाँ बीच में आके थोड़ा सा बढ़ा था टू थाउजेंड थर्टीन में, क्योंकि वही उसको जनवरी में इसको वो एग्रीमेंट हुआ था इसके साथ, ये एरिक्सन के साथ। तो यहाँ से उसका प्राइस अच्छा खासा आ, आप देख लीजिए फिफ्टी टू रुपीज़ से ये हंड्रेड रुपीज़ तक चला गया था, हंड्रेड नहीं वन फिफ्टी रुपीज़ तक चला गया था। और उसके बाद से ये ग्रेजुअली डिक्रीज़ करना स्टार्ट किया। आ, ये देखिए यहाँ पे आप डेट नीचे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे कर रहा हूँ और आप नीचे डेट देख लीजिए। तो यहीं से इसका प्राइस डिक्रीज़ करना स्टार्ट किया और यहाँ पे ई एम ए क्रॉस ने आ, नीचे की तरफ का सिग्नल दिया और इसमें बेरिश सिग्नल बनाया और उसके बाद से ये नीचे ही आते जा रहा है। बीच में फिर से ऊपर गया था थोड़ा सा, लेकिन फिर दो हज़ार पंद्रह में दो हज़ार पंद्रह से और भी ज़्यादा डिक्रीज़ करना स्टार्ट किया। और केस स्टार्ट हुआ इसका टू थाउजेंड सेवनटीन में, जब उसने पे नहीं किया और एम एस ए टर्मिनेट हो गया RCom का एरिक्सन के साथ, तब से और भी इसमें ज़्यादा नेगेटिव मूवमेंट आया। तो हम लोग यहाँ देख लेते हैं, अभी मैं वन ईयर का आपका चार्ट दिखा दिखा देता हूँ आपको। और देखिए यहाँ बीच में क्या हुआ था, आ, एक न्यूज़ आया था और न्यूज़ के चलते ये RCom नीचे आ गया था, पूरा ही नीचे आ गया था और उसमें वो पे नहीं कर पाया था। आ, मतलब उसमें उस न्यूज़ के चलते जो पे नहीं कर पा रहा था, उसी न्यूज़ के चलते ये इसका मार्केट प्राइस नीचे आया। और अभी देखिए इसमें क्या हो, रिसेंटली तीन दिन से इसमें लगातार टेन परसेंट का सर्किट लगते जा रहा है। तो देखिए मैं वहाँ पे यहाँ पे वन डे का चार्ट खोल लेता हूँ और इसमें हम लोग एनालिसिस करेंगे। देखिए ये हमारे यहाँ से एटीन्थ मार्च है और इस यहीं से स्टार्ट हुआ है इसका पॉजिटिव जर्नी। तो आ, हम लोग देख लेते हैं, पहले आर एस आई देख लेते हैं, रिलेटिव स्ट्रेंथ इसका। देखिए यहाँ पे था, तभी मैंने आपको बताया था इसमें कि एक अपर मूवमेंट आ सकता है और उस दिन से इसमें अपर मूवमेंट है। एटीन्थ मार्च के बाद से ही इसमें सर्किट लग रहा है। तो देखिए अभी हम लोग देख लेते हैं R S I, R S I इसका पहुँच चुका है थर्टी नाइन और फोर्टी के बीच में है।
यहाँ तक इसका R S I relative strength पहुँच चुका है। और ये हम लोग वन डे का चार्ट देख रहे हैं तो इसलिए यहाँ पे है। और देखिए एम ए सी डी मैं आपको दिखा देता हूँ, मूविंग एवरेज कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस अभी एकदम ही कन्वर्ज हो चुका है। और धीरे धीरे जो ब्लू लाइन है वो आप देखिए, अगर ध्यान से यहाँ पे देखेंगे तो जो ब्लू लाइन है वो ऊपर की तरफ निकल रहा है और जो ग्रीन लाइन है वो ये जो रेड लाइन है वो नीचे की तरफ जा रहा है। तो जब भी ब्लू लाइन ऊपर की तरफ जाता है तो हम लोग इसमें पॉजिटिव मूवमेंट एक्सपेक्ट करते हैं। तो देखिए पॉजिटिव मूवमेंट तो आ गया है इसमें, लेकिन ये हमारा अ, अभी इसमें शो नहीं हो रहा है। और थोड़ा थोड़ा आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा ये जो ब्लू लाइन है, ये ब्लू लाइन थोड़ा सा अभी पॉजिटिव में ऊपर की तरफ आया हुआ है। तो ये हमारा सस्टेन करेगा और इसका मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस बता दूंगा कहाँ तक जाएगा। और हम लोग इसमें ए डी एक्स देख लेते हैं। ए डी एक्स होता है हमारा एवरेज डायरेक्शनल इंडेक्स। तो ये डायरेक्शन का स्ट्रेंथ बताता है कि इस डायरेक्शन का स्ट्रेंथ कितना ज़्यादा है। तो देखिए यहाँ पे तो अभी थोड़ा नीचे की तरफ आया है, तो जो इसका नेगेटिव स्ट्रेंथ है, नेगेटिव ट्रेंड है, वो उसका स्ट्रेंथ अभी कम हो रहा है। तो ये हमारा जो ए डी एक्स है ये यही बता रहा है कि जो बियरिश ट्रेंड है वो हमारा कम हो रहा है और इसमें बुलिश ट्रेंड आ रहा है। तो अगर ये हमारा नीचे की तरफ है जा रहा है, इसका मतलब जो इसका ट्रेंड है, जो नेगेटिव ट्रेंड चलते आ रहा था बहुत दिन से, वो हमारा अभी वीक हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए ये ऊपर कब जाता है, जब हमारा ट्रेंड पॉजिटिव हो। तो यहाँ पे देखिए ये ऊपर गया था, इसका मतलब इसमें नेगेटिव जो ट्रेंड था वो स्ट्रांग था एकदम। और अभी क्या हो रहा है, ये जो नेगेटिव ट्रेंड है वो अभी वीक हो रहा है। तो ये ए डी एक्स नीचे की तरफ जाएगा तो इसका मतलब हम लोग पता कर लेंगे कि ये जो हमारा ट्रेंड है वो वीक हो रहा है और इसमें पॉजिटिव मूवमेंट आ गया है। तो पॉजिटिव मूवमेंट के चलते जो बियरिश ट्रेंड है वो हमारा ये वीक हो रहा है यहाँ पे। तो देखिए ई एम अभी ई एम ए कुछ दिन के बाद अगर सर्किट ऐसे ही रहा तो इसमें यहाँ पे हमारा एक पॉजिटिव सिग्नल बनेगा और ई एम ए क्रॉस है वो गोल्डन क्रॉस यहाँ पे बनाएगा। तो अगर गोल्डन क्रॉस बनाता है तो ये बाइंग करने का बहुत अच्छा सिग्नल है और लॉन्ग टर्म के लिए आप इसको लेके छोड़ सकते हैं। और अभी इसमें जब भी इसका सर्किट खुलेगा तो इसमें बहुत ही अच्छा खासा बाइंग प्रेशर आएगा और रिटेल इन्वेस्टर इसमें बहुत सारे इन्वेस्टमेंट करेंगे और उसमें कर सकते हैं हम लोग इन्वेस्टमेंट, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी इसमें ना करें। मैं आपको सलाह दूंगा कि मतलब इसमें आप एक बार पूछ लें अपने एडवाइज़र से और इसमें ज़्यादा क्वांटिटी ना करें, और क्योंकि हेवी क्वांटिटी कहीं भी रहेगा आप अपने पोर्टफोलियो को पूरा डाइवर्सिफाई करें और हर एक स्टॉक का, हर एक सेक्टर का एक एक स्टॉक रखें अपने पोर्टफोलियो में, एक कम्युनिकेशन का, एक ऑटो का, और फिर मतलब ऐसे करके ऑटो सेक्टर का आप रखें, कुछ बैंकिंग का रख लें, क्योंकि एक ही अगर सेक्टर में आप लगाते हैं पैसा तो पोर्टफोलियो अनबैलेंस होने का बहुत ही ज़्यादा चांस होता है। तो देखिए RCOM का अभी हम लोग देख लेते हैं, मैं इसमें फिबोनाची रिट्रेसमेंट आपको बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो एक ये हमारा दिखता है यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट पे आप क्लिक करते हैं जब, तो आ, मैंने उस पर क्लिक किया और मैं इसके बिलो पॉइंट से सबसे जो नीचे वाला पॉइंट है वहाँ से मैं एक फिबोनाची ड्रॉ कर रहा हूँ और इसके आ, इसका जो आ, ये आ, हाई आ, ये आ, हाई था वहाँ तक मैं एक कर दे रहा हूँ। तो आ, देखिए हम लोग अभी देख लेते हैं यहाँ पे प्राइस जो है मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए ऐसा मैंने एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर लिया। तो देखिए अभी हमारा क्या है, आप यहाँ पे देख सकते हैं zero point seven eight six के पास में अभी इसका प्राइस आया है, मीन्स ये फाइव पॉइंट फाइव थ्री के पास में इसका प्राइस है और ये हमारा वन होता है और ये ऊपर वाला जीरो होता है। तो फिबोनाची रिट्रेसमेंट हम लोग ऐसे देखेंगे और ये बहुत ही अच्छा होता है। ज़ीरो पॉइंट फाइव पे जाके और वहाँ पे कुछ ये रेजिस्टेंस ले सकता है और उसके ऊपर जाके फिर वही रेजिस्टेंस उसका सपोर्ट बन जाएगा और वहाँ से फिर वो ऊपर की तरफ भागेगा। यहाँ पे देख लीजिए zero point seven eight six जो है यहाँ पे आके और इसका जो रेजिस्टेंस है वो सपोर्ट बन जाएगा और उसी सपोर्ट से फिर से थोड़ा मूवमेंट रुक के और फिर से वहाँ से एक अपर की तरफ मूवमेंट डालेगा। और ये देखिए अगर इसमें सर्किट खुला तो एक जोरदार बाइंग प्रेशर आएगा और रिटेल इन्वेस्टमेंट होगा इसमें बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि लोगों को ऐसा लग रहा है, इन्वेस्टर्स को लग रहा है कि ये ग्रोथ वाली कंपनी है और बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ देगी। हालांकि ये कंपनी बहुत अच्छी थी, लेकिन अभी फ़िलहाल जो इसमें जितना ये इवेंट हुआ उसके हिसाब से हम लोग इसका फंडामेंटल थोड़ा वीक हो चुका है, तो इसको संभलने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा अभी। और अभी जब इसमें खुलता है इसका सर्किट तो आप इसमें कर सकते हैं बाइंग और वहाँ से प्राइस इसका अगर बाइंग प्रेशर आएगा तो फिर तो प्राइस ऊपर की तरफ भागेगा ही इसका। और इसमें मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ आपको कि आप इसमें सोच समझ के ट्रेड करें और जब भी सर्किट खुलता है तो सोच समझ के आप इन्वेस्टमेंट करें इसमें। और देख लीजिए ये बाइंग करने लायक कंपनी है, इसमें प्रॉफिट हो सकता है, लेकिन ये कब तक ये सर्किट सस्टेन करेगा वो पता करना कर सकते हैं हम लोग यहाँ से। और मैं आपको एक दिखाना चाहता हूँ, इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो हमारा सिक्स पॉइंट फाइव पे बन रहा है, सात सिक्स पॉइंट फाइव के करीब में बन रहा है। तो अगर वहाँ तक इसका प्राइस गया तो एक बार मैं भी वहाँ पे रुक के और सपोर्ट लेके और इसी रेजिस्टेंस को अपना सपोर्ट बना के और फिर से ऊपर की तरफ भागेगा। इसका नेक्स्ट अगर हम लोग रेजिस्टेंस देखें तो इलेवन पॉइंट फाइव ज़ीरो पे बन रहा है और ये अगर क्रॉस कर दिया इस शेयर ने तो फिर हमारा बहुत ही अच्छा खासा इसमें मूवमेंट आएगा और ये अपने हाई को छू सकता है, जो इसका फिफ्टी टू वीक हाई है। इसका हम लोग देख लेते हैं कितना है ये। अगर हम लोग एन एस ई के वेबसाइट पे देखें तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ RCOM का सारा डिटेल हम लोग एक बार फिर से देख लेते हैं। यहाँ मैं टाइप करता हूँ तो देखिए यहाँ पे रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड आ गया और यहाँ पे देखिए इसका fifty two point fifty two week low three point nine five और fifty two week high twenty six है। तो अगर हमारा इलेवन क्रॉस करता है तो ट्वेंटी सिक्स तक जाने का बहुत ही ज़्यादा चांसेस है। और इसमें ये भी चीज़ आप देख लीजिए कि कितना इसमें डिलीवरी पे बाई हो रहा है, तो थर्टी सेवन परसेंट का इसमें डिलीवरी पे बाई हो रहा है और उतना ही बाई हो रहा है और उतने थर्टी सेवन परसेंट के बाई से ही उसमें सर्किट लग जा रहा है। तो आप सोच सकते हैं कि अगर इसमें सिक्सटी परसेंट और एटी परसेंट तक डिलीवरी पोजीशन गया तो फिर ये इसमें तो और भी सस्टेन करने वाला है ये सर्किट। तो सर्किट अभी सस्टेन कर सकता है सेवन रुपीज़ तक, सेवन रुपीज़ के बाद इलेवन रुपीज़ तक कर सकता है और इसमें सर्किट बहुत दिन तक इसमें चलने वाला है। तो देखते हैं अभी इसका कैसा रहता है मार्केट पॉजिटिव, और अगर इसमें कुछ और भी पॉजिटिव न्यूज़ आएगा तो फिर ये सर्किट सस्टेन करेगा ही बहुत दिन तक। Thank you दोस्तों।